हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज मैं बनाने जा रही हूँ राजस्थान के फेमस आम के मालपुए। ये पुए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कितनी जाली आई है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाया जाता है।
पुए बनाने के लिए डेढ़ कप गेहूं का आटा ले लीजिए। इस तरह का नापा नहीं है तो आप कटोरी से भी नाप सकते हैं और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट नाप है। मैंने एक कटोरी पहले डाल दिया था तो आधी कटोरी और ले लिया है, आप इस तरीके से समझ सकते हैं। अब ले लीजिए आधा कप चीनी। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट नाप है आधा कप चीनी का। तो जिस कटोरी से आटा लिया है उसी कटोरी से आप आधा कप चीनी ले सकते हैं और साथ में ये आम का गूदा। तो मैंने आम के छोटे छोटे पीसेस कर कर मिक्सी में इसका गूदा बनाकर तैयार कर लिया था। ये आधा कप दशहरी आम का गूदा है, इसमें अच्छे से मिला लेंगे। दशहरी आम का जो कलर होता है वो थोड़ा डार्क कलर का होता है, इसलिए मैंने दशहरी आम लिया है। आप लंगड़ा, चौसा कोई सा भी आम डाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले छान ज़रूर लें क्योंकि उनमें रेशे होते हैं। अब इसमें दूध डाल दीजिए। तो यहाँ पर रूम टेम्परेचर का दूध लिया है। दूध को और आम को हम आटे में अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, इसमें गुठले ना पड़े, इस बात का ध्यान रखना है। तो अच्छे से इसे मिक्सिंग करने के लिए फेंट लेना है। मालपुए भी फ्रेंड्स कई तरह के बनते हैं, जैसे मैदा के बनते हैं, गेहूं के आटे के बनते हैं और बहुत से लोग सूजी से भी बनाते हैं। जहां हम मैदा के जब पुए बनाते हैं तो उसमें दूध डालकर और चीनी की चाशनी बनाकर बनाए जाते हैं, थोड़ी सी रबड़ी मिक्स करके, ठीक है। और जो गेहूं के आटे के बनते हैं वो प्लेन पुए बनते हैं, उसमें दूध की एडिंग नहीं होती, पानी डालकर बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा कप और ये जो हम इसमें पानी मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा मिक्स करके करेंगे, एकदम से इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमें इसकी कंसिस्टेंसी भी देखनी होती है। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसमें आप जितना अच्छे से फेंटेंगे पुए आपके उतने ही बढ़िया जालीदार बनकर तैयार होंगे। पुए की यही खासियत है। यदि आपने अच्छे से इसका बैटर नहीं बनाया तो क्या होता है ना, Pua जब आप इसे सेकेंगे तो बीच में एक जगह इकट्ठा हो जाता है और तली में चिपक भी जाता है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। देखिए अभी गाढ़ा है तो इसमें बचा हुआ पानी और डाल देंगे, थोड़ा सा डालते हैं अभी, मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं? यदि आपको पसंद आ रही हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में राइट हैंड पे दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे मैं जब कभी भी कोई नई रेसिपी अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सीधे आप तक पहुंच जाए। और यदि आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक शेयर कमेंट करना भी ना भूलें। और देखिए मैंने इसमें डाल दिया है बचा हुआ पानी और अब इसकी आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं किस तरीके की, और एकदम फ्लो कंसिस्टेंसी की है। यदि आप गाढ़ा रख लेंगे इसका बैटर तो भी जब आप Pua घी में फ्राई करेंगे तो बीच में इकट्ठा हो जाएगा। यदि आपको फैला हुआ Pua बनाना है तो इसकी कंसिस्टेंसी को आपको थोड़ा सा फ्लो रखना पड़ेगा, यानी थोड़ा सा गीला रखना पड़ेगा।
ये देखिए बैटर हमारा तैयार है और इसे ढक देते हैं लगभग आधा घंटे के लिए। तो इसे रख देंगे आधे घंटे के लिए। और अब तैयारी कर लेते हैं इसकी चाशनी बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप देसी खांड, आप चीनी भी डाल सकते हैं, और साथ में डाल दीजिए पौन कप पानी। तेज़ आंच पर रख देंगे और चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। शुरुआत में हम जो आंच रखेंगे वो तेज़ रखेंगे, हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे, उसके बाद हम आंच को स्लो कर देंगे। तो देख सकते हैं आप चीनी अच्छे से घुल गई है इसमें। अब इसे थोड़ा सा पकने देते हैं और अब इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस। एक ले लीजिए छोटी इलायची, इसको छिलके और दाने सहित खोलकर इसमें डाल देंगे। अब इसे कम आंच पर अच्छे से पकने देते हैं। और मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो उंगली के बीच में हम लेकर चेक करेंगे। ये देखिए काफ़ी चिपचिपी है, आधा तार बन रहा है, इसका मतलब चाशनी तैयार है। आंच को बंद कर देंगे और इसे अलग रख देंगे। तो चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब ले लेंगे बड़ी इलायची, खोल करके इसके दानों को थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। और अब इस पिसी हुई बड़ी इलायची को डाल देंगे हम पोहे के बैटर में। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम आप थोड़ी सी दरदरी कुटी हुई सौंफ भी डाल सकते हैं। पुए में जो सौंफ का टेस्ट होता है वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो अभी ये बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसमें डाल देंगे हम लगभग धीरे धीरे कर कर चौथाई कप पानी। अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी किस तरह की है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ज़्यादा पतला है, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का है। तो बैटर बिल्कुल इसी तरीके का होना चाहिए। यदि बैटर ऐसा नहीं होगा तो पुए भी बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो आप बैटर को ज़रूर ध्यान से रखिएगा कि किस तरीके की कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। अब मैंने ले लिया है पुए बनाने की तई, स्पेशली पुए के लिए ही होती है। हलवाई लोग इसी तरीके की तई में बनाते हैं। ये काफ़ी हैवी बॉटम का आयरन का बना हुआ होता है और बहुत अच्छे पुए बनते हैं। यदि आपके पास नहीं है तो आप इस तरीके की कढ़ाई ले सकते हैं या नॉन स्टिक फ्राई पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो हैवी बॉटम का हो। अब इसमें डाल दिया है देसी घी और जब देसी घी अच्छे से गर्म हो गया है तो तेज़ आंच पर हम पुए बना रहे हैं। ध्यान रखिएगा जब भी आप पुए बनाएं तो आंच तेज़ ही रखनी है। जितने बड़े साइज़ का आपको Pua बनाना है आप उतने ही बड़े साइज़ का स्पून रखिएगा। देखिए मैंने एक सर्विंग स्पून रखा है और उतने बैटर में इतना बड़ा Pua बनकर तैयार हुआ है। और शुरू का जब भी आप Pua डालते हैं तो हमेशा तली में एक बार चिपकता है और जब सेकंड राउंड का आप बनाएंगे तो वो चिपकना बंद कर देगा। और आप देख सकते हैं कितना टाइमिंग लगा है Pua सिकने में, बस इतना ही टाइमिंग आपको लगाना है और हमारा जालीदार Pua बनकर तैयार हो गया है। देख सकते हैं आप कितने सारे इसमें जाले बने हैं। तो इसका मतलब हमारा Pua बहुत बढ़िया है और इसको हम तुरंत से डाल देंगे अपनी चाशनी में। और चाशनी में हम डिप करेंगे सिर्फ थर्टी सेकेंड्स, इससे ज़्यादा नहीं हमें डिप करना है। और तुरंत से निकाल कर हमें अलग से इसे बर्तन में डाल देना है। अब मैं यहाँ पर सेकंड राउंड के पुए डाल रही हूँ और जितने हमारे आएंगे हम उतने इसमें डालेंगे। तो यहाँ देखिए मेरा साइज़ कितना बड़ा है, मैं यहाँ पे लगभग चार डाल रही हूँ। इसको अभी सिकने देते हैं, जब नीचे से सिक जाएगा उसके बाद हम पलटेंगे। तो अब हम इसको पलट देते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं। और इनको बहुत ज़्यादा नहीं सेकना होता है, बस हल्का ही सेकना होता है। आंच को मैंने तेज़ रखी है और तेज़ आंच पर इसे हम सेक रहे हैं। और अभी ये हमारे सिक चुके हैं तो इन्हें एक साथ निकाल लेंगे। थोड़ा सा इस तरह से टेढ़ा कर लेना है, जितना भी एक्सेस घी है वो हम निकाल देंगे। और ये देखिए कितने बढ़िया हमारे पुए बने, एकदम जालीदार। चाशनी में डाल देते हैं और 30 सेकंड हम इसमें चाशनी में रहने देंगे और उसके बाद हम इसे निकाल करके अलग से बर्तन में रख देंगे। तो इसी तरीके से हमें अपने सभी पुए बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए मैंने चाशनी में डाल दिए हैं। थोड़ा सा चम्मच से कर लेते हैं जिससे चाशनी सभी में आ जाए और अलग से बर्तन में इन्हें निकाल लेंगे। और हमारे बहुत ही टेस्टी आम के मालपुए बनकर तैयार हो गए हैं। और ये छोटे-छोटे मालपुए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और इसी तरीके से हम अपने सभी पुए बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, राजस्थान में इन मालपुए के साथ होते हैं आलू की गीली सब्जी, मिक्स वेज की एक सूखी सब्जी, साथ में चावल की खीर ज़रूर होती है जिसके साथ ये खाए जाते हैं। आकार बड़ा या छोटा हो सकता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। और जगन्नाथ जी के मेले में आपने आम के मालपुए ज़रूर खाए होंगे, तो वो यही वाले पुए होते हैं और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। ये देखिए मैंने चाशनी में से इसे निकाल लिया है और इसी तरीके से हमने अपने सभी पुए बना करके तैयार कर लिए हैं। और लास्ट में आपको कुछ शॉर्ट पॉइंट्स में बता दूंगी कि आपको किन बातों का ध्यान रखना है जिसकी वजह से पुए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनकर तैयार होंगे। कई बार मेरे रिलेटिव्स भी मुझसे कहते हैं कि आपके इतने अच्छे मालपुए बनकर तैयार होते हैं, एकदम जालीदार और फैले फैले, लेकिन हमारे नहीं बनते। तो ये वीडियो मैंने स्पेशली उनके लिए भी तैयार की है, बाद में मैं उनको ये वीडियो शेयर करूँगी।
और आप देख सकते हैं इतने बैटर में इतने पुए बनकर तैयार हुए हैं। दस से पाँच पुए ख़त्म हो चुके हैं क्योंकि मैं अपनी बाई जी को दे चुकी हूँ। और जब भी आप पुए बर्तन में डालें तो थोड़ी देर बाद उन्हें अलग अलग ज़रूर कर दें क्योंकि आपस में चिपक जाते हैं। और नीचे के जो जूसी पुए मैं उन्हें ऊपर कर देती हूँ क्योंकि चाशनी नीचे चली गई है। और अब मैं आपको दिखाऊंगी इसे तोड़ करके ये कितने सॉफ्ट हैं। ये देखिए, मतलब पता ही नहीं लग रहा कि मैंने Pua तोड़ा, इतना सॉफ्ट है और टेस्ट में भी गज़ब का है। तो ज़रा मैं टेस्ट कर लेती हूँ। वाकई में बहुत अच्छे बने हैं, बहुत ही ज़्यादा जूसी हैं और जो आम का टेस्ट है वो भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आ रहा है। सेकंड मैं आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ, आप खुद ही देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है। और जब आप इसे फोल्ड करेंगे तो ये देखिए एकदम से फोल्ड हो जाता है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है और दबाने पर एकदम जूसी, टेस्ट में भी एकदम बढ़िया। और पुए की खास बात यह है कि यदि आप इसे एक बार ज़्यादा मात्रा में बना लेते हैं तो अगले दिन भी ये काम आ सकते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। मतलब आप इनका दो दिन एंजॉय कर सकते हैं। और आप इनकी जाली देखिए कितनी ज़्यादा ये जालीदार बनकर तैयार हुए हैं, मतलब आर पार का देख सकते हैं, इतनी मोटी मोटी इसमें जाली बनी है। साइज़ आप अपने अनुसार बड़ा या छोटा बना सकते हैं। और मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि किन किन बातों का ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, यदि आप बैटर बना रहे हैं तो पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर हो, अच्छी तरीके से उसे फेंट लेना है और लगभग उसे आधा घंटा ज़रूर रखें, जिससे जो आटे का लेस होता है वो ख़त्म हो जाए और पुए परफेक्ट बनकर तैयार हो। पुए को फ्राई करने के लिए वाइड हैवी बॉटम का आयरन पैन लें तो बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। जब आप इसकी शुगर सिरप बनाकर तैयार कर रहे हैं तो वो आधा तार की चाशनी बनाएं और सिर्फ उसमें थर्टी सेकेंड्स ही पुए को डिप करना है, उसके बाद इसे बाहर निकाल लें। जब आप पुए को बर्तन में इकट्ठा करके रख लेते हैं तो उन्हें अलग-अलग ज़रूर कर लें, नहीं तो ये आपस में चिपक जाते हैं। इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके पुए हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। साथ ही मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक शेयर भी ज़रूर करें। मेरे फेसबुक पेज शालिनी's फूड किचन को फॉलो करना ना भूलें। तो इसी तरह नई रेसिपी में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।